साल के आखिरी सूर्य ग्रहण की शुरुआत हो चुकी है। इसे देश के दक्षिणी भाग में देखा जा रहा है। सूर्य ग्रहण को देखने के लिए लोगों की भीड़ जुट रही है, जबकि देश के अन्य हिस्सों में आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है। सूर्य रिंग ऑफ फायर की तरह दिखाई दे रहा है। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण हो रहा है। सूर्य ग्रहण पर सभी मंदिरों के कपाट बंद हैं। ग्रहण समाप्त होने के बाद मंदिरों के कपाट खोल दिए जाएंगे। दोबारा से पूजा अर्चना होगी। भारत के अलावा ये पूर्वी यूरोप और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, पूर्वी अफ्रीका में भी देखा जा रहा है। सूर्य ग्रहण इस साल का तीसरा और आखिरी ग्रहण है। इस साल का पहला सूर्य ग्रहण 6 जनवरी की, को लगा था, जबकि दूसरा सूर्य ग्रहण 2 जुलाई को लगा था। आज साल का तीसरा और आखिरी सूर्य ग्रहण है। अगला सूर्य ग्रहण भारत में 21 जून 2020 को दिखाई देगा। रिंग ऑफ फायर की तरह सूर्य ग्रहण की तस्वीरें आज दिखाई दे रही हैं। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है। मंदिरों के कपाट इस वजह से बंद किए गए हैं। 2019 का सबसे बड़ा और आखिरी सूर्य ग्रहण आज है। इससे पहले साल, इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को आंशिक सूर्य ग्रहण लगा था और सूर्य ग्रहण को देश के दक्षिणी भाग में कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के हिस्सों में देखा जा सकेगा और लोग देख भी रहे हैं। हालांकि कई सावधानियां इसमें बरती जा रही हैं, जबकि देश के अन्य हिस्सों में यह आंशिक रूप से ग्रहण देखा जा रहा है। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये अहमदाबाद की तस्वीर है, लाइव तस्वीर आप देख पा रहे हैं। चंद्राकार जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है ये सूर्य ग्रहण की तस्वीर है। भारत के दक्षिणी भाग में सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। ये नज़ारा बेहद खूबसूरत है, लेकिन नासा ने भी ये चेतावनी जारी की है और ये सलाह भी दी है कि सूर्य ग्रहण जितना सुंदर आपको दिखाई दे रहा है उतना ही ये खतरनाक भी है, सावधानियां भी बरतनी है। सूर्य ग्रहण के दौरान नंगी आंखों से सूर्य ग्रहण की तरफ ना देखें लोग और ये सावधानियां बरती भी जा रही। तो दो तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। अबू धाबी की तस्वीर भी दूसरी आप देख सकते हैं हम टेलीविजन स्क्रीन पर। दो तस्वीरें हैं आपके सामने। इस साल का आखिरी सूर्य ग्रहण भारत के दक्षिणी भाग में ज़्यादा देखा जा रहा है, दूसरे हिस्सों में आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। लोगों में उत्सुकता भी है, लोग सावधानियां भी बरत रहे हैं और जाहिर सी बात है मंदिरों के कपाट बंद बंद हैं सूर्य ग्रहण के दौरान। जैसे ही सूर्य ग्रहण खत्म होगा फिर से कपाट खोले जाएंगे, पूजा अर्चना होगी। तीन तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अलग अलग कैमरे के जरिए अलग अलग जगहों से ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, कहाँ किस तरीके से सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है।
चंद्रमा के आकार का सूर्य ग्रहण आप तस्वीरों में देख सकते हैं। बीच वाली तस्वीर को देखिए, आग के गोले की तरह तस्वीर दिखाई दे रही है। सूर्य ग्रहण के दौरान चश्मा आपके पास होना ज़रूरी है, जो वैज्ञानिक भी मानते हैं। और इसके अलावा अगर आप फोटोग्राफ लेना चाहते हैं तो आपके पास सोलर फिल्टर होना चाहिए, ये कहा गया है। इस दौरान सूर्य ग्रहण के दौरान सबसे खास ये बात है कि आंखें नंगी नहीं होनी चाहिए, नुकसान आंखों को ज़्यादा होता है, इसलिए आंखों पर चश्मा होना ज़रूरी माना गया है। भारत में अधिकतर जगह पूर्ण सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। रिंग ऑफ फायर की तरह ये सूर्य ग्रहण है। जो तस्वीर आप देख रहे हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन पर, सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण और उस ग्रहण की तस्वीर आपके सामने। मंदिरों के कपाट बंद हैं, साल का आखिरी सूर्य ग्रहण है। इससे पहले हमने आपको बताया कि इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को सूर्य ग्रहण लगा था। देश के दक्षिणी भाग में खासकर कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, ये वो हिस्से हैं जहां पर सबसे ज़्यादा सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। बाकी देश के हिस्सों में आंशिक रूप से ये तस्वीर जो आपको दिखाई दे रही है, अबू धाबी से पहली तस्वीर आप देख रहे हैं और दूसरी तस्वीर अहमदाबाद की है सूर्य ग्रहण की। दो तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर हैं। इसके बाद जो अगला सूर्य ग्रहण होगा वो अगले साल 2020 में, यानी कि ये साल खत्म होने को है। तो ये अंतिम और सबसे लंबा सूर्य ग्रहण 2020 में जो सूर्य ग्रहण होगा वो 21 जून को दिखाई देगा भारत में। दो तस्वीरें आपके सामने हैं, अबू धाबी से सूर्य ग्रहण की तस्वीर और अहमदाबाद से सूर्य ग्रहण की तस्वीर। भारत में लगभग हर जगह सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है, लेकिन दक्षिणी हिस्से में कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु के हिस्सों में ये तस्वीर, ये अबू धाबी की तस्वीर आप देख रहे हैं। ये पूरा ग्रहण की तस्वीर है, जिस किस तरीके से दिख रहा है देखिए, रिंग की तरह दिखाई दे रहा है और साफ देखा जा सकता है कि सूर्य ग्रहण बिल्कुल एक उस पर एक बहुत बड़ा धब्बा सा एक है जो आपकी तस्वीर में आपको दिखाई दे रहा है। अक्सर सूर्य को जिस तरह से देखा जाता है, एक लाल चमकता हुआ आग का गोला, लेकिन आज देखिए बस एक फिंगर रिंग की तरह ये दिखाई दे रहा है, बस सिल्वर लाइन आपको दिखाई दे रही है उतना सा। ये अबू धाबी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण यह है, भारत के दक्षिणी भाग में देखा जा रहा है और भी हिस्सों में देखा जा रहा है, आंशिक रूप से देखा जा रहा है। दूसरे हिस्सों में आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण की तस्वीरें लोग देख पा रहे हैं। ये अबू धाबी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। 2019 का अंतिम सूर्य ग्रहण सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट से शुरू हुआ, दस बजकर सत्तावन मिनट पर यह खत्म होगा भारत में, जबकि दुनिया की बात करें तो लगभग डेढ़ बजे का वक्त है सूर्य ग्रहण के खत्म होने का। सूर्य ग्रहण की वजह से मंदिरों के कपाट बंद रखे गए हैं। जैसे ही सूर्य ग्रहण खत्म होगा भारत में मंदिरों के कपाट खुलेंगे और एक बार फिर से पूजा अर्चना होगी। जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये अबू धाबी की तस्वीर है। पूर्ण सूर्य ग्रहण की ये तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, बा रिंग ऑफ फायर, लेकिन यहाँ थोड़ा फायर कम कहेंगे क्योंकि जिस तरह से रिंग दिखाई दे रही है चमकती हुई, सत्तावन साल बाद ऐसा नज़ारा देखने को मिल रहा है। सूर्य ग्रहण की वजह से मंदिरों के कपाट बंद हैं। भारत के दक्षिणी हिस्से में सूर्य ग्रहण की तस्वीर बड़ी दिलचस्प है, खूबसूरत भी है और इसे नुकसानदायक भी बताया गया आंखों के लिए, तो सावधानी बरतनी भी ज़रूरी है। जो लोग इस सूर्य ग्रहण को देख रहे हैं या देखने जा रहे हैं, उनकी आंखें रंगी नहीं होनी चाहिए, उसमें चश्मा होना चाहिए या इस तरह के लेंसेज होने चाहिए जिससे वो देखें, डायरेक्ट ना देखें। 2019 का सबसे बड़ा और आखिरी सूर्य ग्रहण अबू धाबी की तस्वीर आपके सामने है। इससे पहले इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को आंशिक सूर्य ग्रहण लगा था। दक्षिणी हिस्से में खूबसूरत नज़ारा है इस सूर्य ग्रहण का, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु में और बाकी देश के हिस्सों में आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण को देखा जा सकता है। ये पूर्ण सूर्य ग्रहण की जो तस्वीर है ये अबू धाबी की है, जहां साफ देखा जा सकता है। बेहद खूबसूरत नज़ारा, लेकिन जिस तरह से चेतावनियां जारी की गई, सावधानी बरतने के लिए कहा गया, उस पर भी गौर फरमाइएगा अगर आप सूर्य ग्रहण की तस्वीर अपनी आंखों से देख रहे हैं। ये नासा ने भी कहा है सूर्य ग्रहण जितना सुंदर है, जो आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं, उतना ही खतरनाक भी है। सूर्य ग्रहण के दौरान नंगी आंखों से सूर्य ग्रहण की तरफ ना देखें। इसको देखने के वक्त जब आप देखते हैं तो विशेष सावधानियां बरतने की ज़रूरत है। दो तस्वीरें आपके सामने हैं। अबू धाबी से सूर्य ग्रहण की लाइव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर जो आप देख रहे हैं पूर्ण सूर्य ग्रहण की तस्वीर, और अहमदाबाद की जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये दूसरी तस्वीर है आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर। दो तस्वीरें आपके सामने, सूर्य ग्रहण की दो तस्वीरें आपके सामने हैं। इस साल का आखिरी सूर्य ग्रहण सत्तावन साल बाद सबसे लंबा सूर्य ग्रहण देखा गया। आज भारत में दस बजकर साढ़े दस बजे तक तकरीबन ये देखा जाएगा और पूरी दुनिया की अगर बात करें तो लगभग डेढ़ बजे का वक्त है इसके खत्म होने का। और अगला जो भारत में सूर्य ग्रहण दिखाई देगा वो 21 जून 2020 को दिखाई देने वाला है। दो तस्वीरें आपके सामने हैं। भारत में लगभग अब से 20 मिनट बाद इसकी तस्वीर नहीं दिखाई देगी, खत्म हो जाएगा। ये अबू धाबी की तस्वीर आपके सामने है जो आप देख पा रहे हैं। सूर्य ग्रहण की वजह से भारत में मंदिरों के कपाट बंद किए गए हैं। सूर्य ग्रहण के दौरान सावधानी कैसे बरती जाए, चश्मा होना चाहिए उसे देखने के लिए। वो चश्मे के ज़रिए आप इस सूर्य ग्रहण को देख सकते हैं, इसकी खूबसूरती को देख सकते हैं। ये नासा ने भी कहा है। इसके अलावा आप अगर फोटोग्राफ इसका लेना चाहते हैं, फोटो खींचना चाहते हैं तो उसके लिए सोलर फिल्टर होना आपके पास ज़रूरी है। ये कहा जाता है कि सूर्य ग्रहण के दौरान खास तरह की किरणें निकलती हैं जो हमारी आंखों को नुकसान पहुंचा सकती हैं। इससे बचने के लिए सावधानी बरतना ज़रूरी है। भारत के दक्षिणी हिस्से में खूबसूरत नज़ारा देखा जा रहा है। भारत के दूसरे हिस्सों की बात करें तो आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण की तस्वीर लोग देख पा रहे हैं। ये अबू धाबी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। सत्तावन साल बाद ऐसा मौका बना है जब सबसे लंबा सूर्य ग्रहण देखा गया। सूर्य ग्रहण की वजह से भारत में मंदिरों के कपाट बंद हैं। ये सूर्य ग्रहण ये माना गया कि खंडग्रास ग्रहण है, वलयाकार। इस ग्रहण को सीधे आंखों से देखने से बचें ये कहा गया। और ये सूर्य ग्रहण धनु राशि और मूल नक्षत्र में बना है, इसलिए व्यक्तिगत रूप से धनु राशि और मूल नक्षत्र में जन्मे लोगों पर इस ग्रहण का विशेष प्रभाव पड़ रहा है। जिस तरह से मंदिरों के कपाट बंद हैं, तो जानकार ये बता रहे हैं कि नंगी आंखों से देखना गलत है, चश्मे का इस्तेमाल किया जाए, फोटोग्राफ लेते वक्त भी ये सावधानी बरतें। और साथ तिरुवनंतपुरम की दूसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं तो दक्षिणी भाग देश का जहां पर तस्वीर देखी जा रही है। पहली तस्वीर अबू धाबी की आप देख रहे हैं, दूसरी त्रिवेंद्रम की तस्वीर आप देख रहे हैं। दो तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर हैं।
तो ग्रहों पर भी इसका असर पड़ता है और साथ ही साथ आपकी आंखों पर भी इसका असर पड़ता है। हालांकि इसकी खूबसूरती को देखने के लिए, एक अलग सूरज को देखने के लिए लोग ललायित तो रहते हैं, लेकिन इस दौरान सावधानी बरतना भी ज़रूरी है। दो तस्वीरें आपके सामने हैं ग्रहण की। भारत के दूसरे हिस्सों में आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण की तस्वीर आप देख पा रहे हैं, लेकिन दक्षिणी हिस्से में जो दक्षिणी हिस्सा है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और त्रिवेंद्रम की जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, दूसरी तस्वीर, यहाँ सूर्य ग्रहण एक अलग तरीके से इसकी तस्वीर लोगों को देखने को मिल रही है, क्योंकि पूर्ण सूर्य ग्रहण की तस्वीर दक्षिणी हिस्से में देश की दिखाई दे रही है। सदी का सबसे लंबा सूर्य ग्रहण यह है, सत्तावन साल बाद ये स्थिति बनी है। दो तस्वीरें आपके सामने, एक अबू धाबी की तो दूसरी त्रिवेंद्रम की तस्वीर। इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को भी आंशिक सूर्य ग्रहण दिखाई दिया था भारत में। और तिरुवनंतपुरम की दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं, अबू धाबी की पहली तस्वीर है। और भारत में 21 जून 2020 को अगला सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। इस सदी का सबसे लंबा सूर्य ग्रहण आज बस कुछ वक्त के बाद ये भारत में खत्म हो जाएगा, कुछ मिनटों के बाद खत्म हो जाएगा, लेकिन दुनिया में लगभग डेढ़ बजे सूर्य ग्रहण खत्म होगा। सत्तावन साल बाद भारत में ये तस्वीर देखने को मिल रही है। सूर्य ग्रहण की वजह से मंदिरों के कपाट बंद किए गए हैं। सूर्य ग्रहण खत्म होते ही एक बार फिर से पूजा अर्चना होगी, कपाट खोल दिए जाएंगे। सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट पर शुरू हुआ सूर्य ग्रहण दस बजकर सत्तावन मिनट पर खत्म होगा। तकरीबन एक घंटे का वक्त, डेढ़ घंटे का वक्त और बचा है। भारत में जो लोग इसे देख पा रहे हैं, दक्षिणी हिस्से में सरलता के साथ ये दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि पूर्ण सूर्य ग्रहण की तस्वीर दक्षिणी हिस्से में दिखाई दे रही है। पूरी देश की बात करें, पूरे भारत की बात करें तो यहाँ आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण आप देख सकते हैं। दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अबू धाबी की तस्वीर पहली वाली, लगातार अबू धाबी में जो तस्वीर देखने को मिली वो बेहद खूबसूरत है और दुनिया के और देशों से जो तस्वीरें दिख रही हैं, खासकर भारत के दक्षिणी हिस्से से जो तस्वीर दिख रही है वो बिल्कुल अलग और अबू धाबी की तस्वीर बिल्कुल अलग। दो तस्वीरें आपके सामने। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण। और अगले साल 2020 की अगर बात करें तो जून महीने में 21 जून 2020 को अगला सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। ये दुबई से सूर्य ग्रहण की पहली तस्वीर और तिरुवनंतपुरम से सूर्य ग्रहण की दूसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। दोनों तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर हैं। तो दुनिया भर में सूर्य ग्रहण को देख रहे हैं लोग।
सावधानियाँ बरतनी भी ज़रूरी हैं, बरती भी जा रही हैं। इसके लिए नासा ने भी कहा नंगी आंखों से, खुली आंखों से एकदम से आपको सीधे नहीं देखना है, आपको चश्मे का इस्तेमाल करना होगा। फोटोग्राफी अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको सावधानी बरतनी ज़रूरी है, क्योंकि इससे निकलने वाली किरणें खतरनाक हो सकती हैं। उस, उनसे बचने के लिए आपको सावधानी बरतनी है। फोटोग्राफ अगर आपको लेना है तो सोलर फिल्टर्स का आपको इस्तेमाल करना होगा और इससे निकलने वाली वो खास तरह की किरणों से बचा जा सकता है जो आंखों को नुकसान पहुंचाती हैं। दो तस्वीरें आपके सामने, एक रिंग के आकार का दिखाई दिया और जो तस्वीर आप देख रहे हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन पर वो भी बताती है कि सत्तावन साल बाद दिखाई देने वाला ये सूर्य ग्रहण कितना खूबसूरत है। इसका हालांकि सकारात्मक पहलू भी है और नकारात्मक पहलू भी है। जिस तरीके से कुछ राशियों के लिए इसे आ, सही नहीं माना गया, प्रभाव उस पर पड़ेगा ये कहा गया, लेकिन ऐसे मौके बार-बार नहीं बनते, ऐसी तस्वीर बार-बार देखने को नहीं मिलती। साल 2019 का अंतिम सूर्य ग्रहण सुबह आठ बजकर सत्रह मिनट पर शुरू हुआ। भारत में दस बजकर सत्तावन मिनट पर यह खत्म होगा और इसके बाद आंशिक जो सूर्य ग्रहण देखा जाएगा भारत में वो इक्कीस जून 2020 को दिखाई देगा। तस्वीर आपके सामने है, लोग इस तस्वीर को देखने के लिए ललायित हैं। इससे पहले इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को भारत में आंशिक सूर्य ग्रहण की तस्वीर दिखाई दी थी। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है, इसलिए भी लोग ज़्यादा उत्सुक हैं, वो देखना चाहते हैं। लेकिन सूर्य ग्रहण को देखते वक्त आपको सावधानी बरतना भी जरूरी है। खूबसूरत नज़ारा टेलीविजन स्क्रीन पर चार तस्वीरों के जरिए आपके सामने, अलग-अलग शहर, अलग-अलग देशों से ये तस्वीरें सामने आ रही हैं। देखिए, चार तस्वीरें आपके सामने हैं, अलग-अलग जगह से हैं, तो तस्वीरों के जरिए आप समझ सकते हैं कि कहाँ किस तरह से आज सूर्य दिखाई दे रहे हैं। पहली तस्वीर जिसमें थोड़ा सा हिस्सा आपको काला दिखाई देगा, दूसरे हिस्से में चांद के आकार का, तीसरे हिस्से में थोड़ा सा और क्लोज देखेंगे तो थोड़ा बड़ा चांद और एक लास्ट में एक रिंग दिखाई दे रही है, फिंगर रिंग। ये सूर्य ग्रहण की तस्वीर है। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण।
सूर्य ग्रहण की वजह से मंदिरों के कपाट बंद हैं, खत्म होते ही कपाट खुलेंगे, पूजा अर्चना एक बार फिर से होगी। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण, इसके बाद आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण भारत में 21 जून 2020 को दिखाई देगा। भारत के दक्षिणी भाग में पूर्ण रूप से सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, तिरुवनंतपुरम की तस्वीर हमने आपको दिखाई थी इससे पहले। रिंग ऑफ फायर की तस्वीर आज दिखाई दे रही है आसमान में। देश के अन्य हिस्सों की अगर बात करें, दक्षिणी हिस्से को छोड़ दें तो आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है। देश के अन्य हिस्सों में ये नज़ारा बेहद खूबसूरत भी है और खूबसूरती के साथ साथ इसे देखते वक्त सावधानियां बरतना भी जरूरी। नासा ने भी इससे पहले चेतावनी दी थी कि खुली आंखों से, नंगी आंखों से इस तस्वीर को ना देखें, चश्मे का इस्तेमाल करें। फोटोग्राफ लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको सोलर फिल्टर का इस्तेमाल करना होगा। सत्तावन साल बाद भारत में ऐसी तस्वीर दिखाई दे रही है। हालांकि इससे पहले इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को भी आंशिक सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई दिया था। खासकर सूर्य ग्रहण के दौरान आपके पास चश्मा होना ज़रूरी है। इसके अलावा आप फोटोग्राफ ले रहे हैं तो आपके पास सोलर फिल्टर होना ज़रूरी है। दरअसल ये देखा जाता है और ये कहा जाता है, जो जानकार लोग हैं वही बताते हैं कि सूर्य से निकलने वाली कुछ खास किरणें आपकी आंखों को नुकसान पहुंचा सकती हैं, तो उससे बचने के लिए आपको चश्मे का और फोटो लेते वक्त सोलर फिल्टर का इस्तेमाल करना ज़रूरी है ताकि आंखों को नुकसान ना पहुंचे। भारत के दक्षिणी भाग में सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। बड़ी खूबसूरत तस्वीर इसकी देखी जा रही है कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में। और अगर पूरे देश की बात करें, दक्षिणी हिस्से को छोड़ दें तो आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण की तस्वीर लोग देख पा रहे हैं। सत्तावन साल बाद ऐसा मौका, ऐसी तस्वीर दिखाई दे रही है जिसे देखने के लिए हर कोई उत्सुक है। भारत में इसका वक्त आठ बजकर सत्रह मिनट से दस बजकर सत्तावन मिनट तक है, जबकि दुनिया की बात करें तो सूर्य ग्रहण तकरीबन डेढ़ बजे तक रहने वाला है। रिंग ऑफ फायर की तरह सूर्य ग्रहण की तस्वीर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर तीन तस्वीरों के जरिए आपको दिखा रहे हैं कि सूर्य ग्रहण कैसा दिख रहा है, क्या खूबसूरती है। अलग-अलग जगह से ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। अबू धाबी की तस्वीर हमने आपको दिखाई, दक्षिणी हिस्से की तस्वीर हमने आपको दिखाई तिरुवनंतपुरम की, अहमदाबाद की तस्वीर हमने आपको दिखाई इससे पहले। ये तीन तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर।
जहाँ सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है। सबसे बड़ा और आखिरी सूर्य ग्रहण आज। ऐसा मौका और ऐसी तस्वीर बार बार दिखाई नहीं देती है। सालों बाद ऐसा सहयोग बनता है, सालों बाद ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आती हैं। आज सूर्य ग्रहण की तस्वीर आप देख सकते हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन पर। तीन तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। इधर साल खत्म होने को है, नए साल की शुरुआत होने को है और सदी का सबसे लंबा सूर्य ग्रहण आज है, जो भारत के दक्षिणी हिस्से में बड़ा खूबसूरत नज़ारा इसका देखा जा रहा है। चार तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर हैं सूर्य ग्रहण की। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण यह है। मंदिरों के कपाट बंद किए गए हैं। जैसे ही सूर्य ग्रहण खत्म होगा मंदिरों के कपाट खोल दिए जाएंगे। चार तस्वीरों के जरिए आपको दिखाने की कोशिश की आज सूर्य की तस्वीर कैसी दिख रही है। सुबह आठ बजे से कपाट बंद कर दिए गए। सूतक काल इसे कहा जाता है और इस दौरान मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। जैसे ही सूर्य ग्रहण खत्म होगा मंदिरों के कपाट खुलेंगे, एक बार फिर से पूजा अर्चना होगी। साल का अंतिम सूर्य ग्रहण यह है। सूतकाल जैसे ही सुबह आठ बजे शुरू हुआ मंदिरों के कपाट बंद कर दिए गए। दूसरे दिन यानी आज का आज के दिन की बात अगर करें तो ये कपाट खुलेंगे शाम के समय। चार तस्वीरों के जरिए आपको आज के सूर्य भगवान की तस्वीर दिखाने की कोशिश, जहां ग्रहण साफ तौर पर देखा जा सकता है। इसे देखने के लिए लोग बड़े उत्सुक भी हैं, ललायित भी हैं, लेकिन देखते वक्त आपको सावधानियां बरतनी जरूरी हैं। जिस तरह से नासा ने भी चेतावनी दी, नंगी आंखों से आप इसे नहीं देखेंगे, आपको चश्मे का इस्तेमाल करना है। अगर आप फोटोग्राफ लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सोलर फिल्टर का इस्तेमाल करना है। तो भारत के दक्षिणी हिस्से की तस्वीर और कुछ तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर हम लगातार दिखा रहे हैं। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण आज है। भारत के कई हिस्सों में ये सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है, खासकर दक्षिणी हिस्से में इसकी तस्वीर पूर्णकालिक सूर्य ग्रहण लगा है, बेहद खूबसूरत नजर आ रही है। आखिरी सूर्य ग्रहण आज है और आठ बजे से दोपहर एक बजे यानी डेढ़ बजे तक इसका सूर्य ग्रहण रहने वाला है। खासकर भारत में तो तकरीबन दस बजकर सत्तावन मिनट इसका वक्त समाप्ति का बताया गया।
तो दो तस्वीरें आपके सामने हैं। पूजा भी हो रही है, पूजा यानी कि अर्घ जो दिया जाता है वो दिया जा रहा है। अभी शास्त्री जी भी बता रहे थे कि किस तरीके से क्या करना चाहिए, लोग उस विधि विधान के साथ काम कर रहे हैं। जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये सूर्य ग्रहण की तस्वीरें, दो तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर अलग-अलग कैमरों के जरिए से हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अलग-अलग शहरों से, अलग-अलग देशों से तस्वीरें आप तक पहुंच रही हैं। सत्तावन साल बाद ऐसी तस्वीर देखने को मिल रही है। दुबई, अबू धाबी में रिंग ऑफ फायर का अद्भुत नज़ारा देखने को मिला है। कोची, कोझिकोड और गडग में भी सूर्य ग्रहण अद्भुत दिखाई दिया। तिरुवनंतपुरम, अहमदाबाद, भुवनेश्वर में सूर्य ग्रहण का नज़ारा हम लगातार आपको अलग-अलग तस्वीरों के जरिए दिखा रहे हैं। भारत के कई हिस्सों में देखा जा रहा है सूर्य ग्रहण, कहीं पूर्ण सूर्य ग्रहण तो कहीं आंशिक रूप से, खासकर दक्षिणी हिस्से में इस सूर्य ग्रहण की तस्वीर बड़ी खूबसूरत है। सत्तावन साल बाद सबसे लंबा सूर्य ग्रहण। मंदिरों के कपाट बंद हैं, सूतक काल माना जाता है। एक दिन पहले से ही कपाट बंद कर दिए जाते हैं। जैसे ही सूर्य ग्रहण खत्म होगा कपाट खोले जाएंगे, फिर, फिर से एक बार पूजा अर्चना होगी। दो तस्वीरें आपके सामने हैं, अलग-अलग तस्वीरों के जरिए आपको दिखाने की कोशिश कि किस तरह से सूर्य ग्रहण की तस्वीर कौन से देश के हिस्से में, दुनिया के हिस्से में कैसी दिखाई दे रही है, वो हम आपको दिखा रहे हैं। 2019 साल का सबसे बड़ा और आखिरी सूर्य ग्रहण आज है। दो तस्वीरों के जरिए आपको दिखाने की कोशिश कि आखिर तस्वीर आसमान में कैसी दिखाई दे रही है। दुबई, अबू धाबी में रिंग ऑफ फायर का अद्भुत नज़ारा देखने को मिला। कोची और कोझिकोड, गडग में भी सूर्य ग्रहण का अद्भुत नज़ारा। तिरुवनंतपुरम, अहमदाबाद, भुवनेश्वर में सूर्य ग्रहण का नज़ारा हमने आपको दिखाया। सूर्य ग्रहण की तस्वीर आपके सामने है। भारत के कई हिस्सों में सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। दक्षिणी हिस्से में सूर्य ग्रहण की खूबसूरती अलग ही है। बाकी देश की अगर बात करें तो आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण यहाँ लगा है, देखा जा रहा है। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण। ग्रहण की वजह से मंदिरों के कपाट बंद हैं, सूतक काल लगा हुआ है। इससे पहले इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को आंशिक सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई दिया था।
अभी कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के हिस्सों में बड़ा खूबसूरत नज़ारा भारत के दक्षिणी हिस्से में surya ग्रहण का देखा जा रहा है। लोग काफ़ी उत्सुक भी हैं इस तस्वीर को देखने के लिए, क्योंकि बार-बार ऐसे मौके और ऐसी तस्वीर देखने को नहीं मिलती हैं। रिंग ऑफ फायर की तरह surya ग्रहण दिखाई दे रहा है। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा surya ग्रहण। नज़ारा बेहद खूबसूरत है, लेकिन वैज्ञानिक मानते हैं कि थोड़ा खतरनाक भी है, क्योंकि इससे निकलने वाली कुछ खास किस्म की जो, अ, किरणें होती हैं वो आपकी आँखों को नुकसान पहुंचा सकती हैं। वैज्ञानिकों के अलग तर्क हैं, पंडित और जो शास्त्र के जानकार हैं उनके अपने तर्क हैं। शास्त्र की नज़र से देखा जाए तो कुछ राशियों पर इसका प्रभाव पड़ेगा, उनको विशेष पूजा अर्चना करनी है। गर्भवती महिलाओं को खासकर इस surya ग्रहण से बचना है, ये शास्त्र कहता है। और जो विज्ञान कहता है वो ये कि आपकी आँखों को, आँखों पर इसका असर पड़ता है, इसलिए इसको खुली आँखों से ना देखें। जब भी आप इसको देखें चश्मे का इस्तेमाल करें, और अगर आप फोटोग्राफ लेने की कोशिश कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप एक खास किस्म के सोलर फिल्टर का इस्तेमाल करें, जिससे आप इसकी खूबसूरत तस्वीर अपने कैमरे में कैद कर पाएँ। तो दो तस्वीरें आपके सामने हैं surya ग्रहण की, साल का आखिरी surya ग्रहण, इसके बाद जो surya ग्रहण अगला वाला जो दिखाई देगा देश में, भारत में, वो 21 जून 2020 को दिखाई देगा, यानी कि ये साल का अंत और सबसे लंबा surya ग्रहण, अद्भुत surya ग्रहण। सालों बाद बना ऐसा संयोग कि इस तरह का surya ग्रहण दिखाई दे रहा है। मंदिरों के कपाट बंद हैं। दुनिया में इस तस्वीर को देखा जा रहा है। दुबई, अबू धाबी में तस्वीर दिखाई दे रही है, अलग है नज़ारा। कोची, कोझिकोड, गडक में भी surya ग्रहण की अद्भुत तस्वीर है। तिरुवनंतपुरम, अहमदाबाद, भुवनेश्वर में surya ग्रहण का नज़ारा लोग देख पा रहे हैं। साल का आखिरी surya ग्रहण। दो तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर हैं। भारत के कई हिस्सों में इस surya ग्रहण की तस्वीर देखी जा रही है। खुली आँखों से देखने से बचें, ये सलाह वैज्ञानिक भी दे रहे हैं। चश्मे का इस्तेमाल करें और अलग-अलग तस्वीरों के जरिए आपको दिखाने की कोशिश कि किस तरह की तस्वीर कहाँ दिखाई दे रही है, कौन से शहर में दिखाई दे रही है।
दक्षिणी भाग कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु के हिस्सों में ये तस्वीर दिखाई दे रही है अद्भुत। दूसरे हिस्सों में आंशिक सूर्य ग्रहण की तस्वीर लोग देख पा रहे हैं। इसके साथ ही ऊटी, मंगलूर, कोझिकोड, कोयम्बटूर, शिवगंगा, अहमदाबाद, चेन्नई, मैसूर, कन्याकुमारी में भी सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। तस्वीरों के जरिए हम आपको दिखा भी रहे हैं। पूर्वी यूरोप, उत्तरी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया और पूर्वी अफ्रीका में भी ये सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है। तीन तस्वीरों के जरिए आपको दिखाने की कोशिश। अद्भुत नज़ारा, कभी-कभी बनने वाला मौका जो लोग देखने के लिए ललायत भी हैं। 21 जून 2020 को अग-, होगा पहला सूर्य ग्रहण, यानी कि 2020 का, अगले साल का, इस साल का ये अंतिम सूर्य ग्रहण। तस्वीरें आपके सामने हैं। तीन तस्वीरों के जरिए आपको दिखाने की कोशिश किस तरह से सूर्य ग्रहण की तस्वीर दिखाई दे रही है। भारत के कई हिस्सों में सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है, कहीं पूर्णकालिक तो कहीं आंशिक रूप से इस तस्वीर को देखा जा सकता है। दक्षिणी हिस्से में पूर्णकालिक, अ, सूर्य ग्रहण दिखाई दिया। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण की वजह से मंदिरों के कपाट बंद हैं। दुबई, अबू धाबी में भी रिंग ऑफ फायर का अद्भुत नज़ारा देखने को मिला है। कोची, कोझिकोड, गटक में सूर्य ग्रहण का अद्भुत नज़ारा। इसके अलावा बात करें तिरुवनंतपुरम, अहमदाबाद, भुवनेश्वर में भी सूर्य ग्रहण का नज़ारा तस्वीरों के ज़रिए हम आप तक पहुंचा रहे हैं, आप भी देख सकते हैं। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण है, इसलिए लोग देखना चाहते हैं कि कितना अद्भुत है नज़ारा, ये तस्वीर कैसी है। ringoffire की अलग-अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तीन तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर हैं। साल का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण आज शुरू हो चुका है। भारत में दस बजकर सत्तावन मिनट तक इसका असर रहेगा, ये दिखाई देगा। और दुनिया की बात करें तो तकरीबन डेढ़ बजे सूर्य ग्रहण खत्म होने वाला है। सावधानियां भी बरतनी है। 2019 में ये सबसे बड़ा और आखिरी सूर्य ग्रहण की तस्वीर आप देख पा रहे हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन पर। इससे पहले आंशिक रूप से जो सूर्य ग्रहण दिखाई दिया था भारत में, वो 6 जनवरी और 2 जुलाई को दिखाई दिया था। ये सूर्य ग्रहण देश के दक्षिणी भाग में, कर्नाटक में, केरल में, तमिलनाडु में, इन हिस्सों में देखा जा रहा है। और अगर अन्य हिस्सों की बात करें देश के, तो आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण की तस्वीर देखी जा रही है। नज़ारा बेहद खूबसूरत है, आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं।
ये कोलंबो से तस्वीर आप देख रहे हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं टेलीविजन स्क्रीन पर। कोलंबो में सूर्य ग्रहण कैसा दिख रहा है। अक्सर ये भी लोगों में लालसा रहती है कि हम देश के दक्षिणी हिस्से में देख रहे हैं, हम कर्नाटक में देख रहे हैं, केरल में देख रहे हैं, तमिलनाडु में देख रहे हैं, लेकिन अबू धाबी में और बाकी जिन देशों में दिखाई दे रहा है, उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ कैसा दिख रहा होगा। टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं तस्वीर जो दिखाई दे रही है कोलंबो की है। तो अलग अलग तस्वीरों के ज़रिए अलग अलग देशों में कैसी तस्वीर है आज सूर्य भगवान की, वो दिखा रहे हैं हम आपको। इससे पहले हमने दुबई की दिखाई, अबू धाबी की दिखाई, जहां पर रिंग ऑफ फायर का अद्भुत नज़ारा दिखा, दिखाई दिया। और साथ ही साथ भारत के दक्षिणी हिस्से की तस्वीर हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। अहमदाबाद, भुवनेश्वर, तिरुवनंतपुरम की तस्वीर हमने आपको दिखाई, नज़ारा बेहद खूबसूरत था। अलग अलग तस्वीरों के ज़रिए आपको दिखाने की कोशिश की कहाँ कैसा सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है।
प्रोजेक्शन बॉक्स है जिसको एक बड़े स्क्रीन में भी हम दिखा रहे हैं। और आ, ये इसके लिए इसके अलावा हमारे पास सोलर गोगल्स भी हैं जिनको आप ले सकते हैं, कोई भी ये ले सकता है और उसको से हम suryagrahan को सेफली देख सकता है। साउथ इंडिया में एनुलर है और ये केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक में ये कंप्लीट एनुलर यानी वलयाकार suryagrahan दिखाई देगा और वहाँ इसकी ड्यूरेशन भी दिल्ली से ज़्यादा होगी। दिल्ली में दो घंटे चालीस मिनट होगा।
सर क्या कुछ प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है? क्या डायरेक्ट नहीं?
डायरेक्ट बिल्कुल नहीं देखें क्योंकि इससे आंखों को क्षति हो सकती है, उससे निकले निकलने वाला विकिरण हमारी आंखों को नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए हरदम जैसे जो कि हमने अभी जो ये सेफली देखने के लिए ही सारे इंतजाम किए हुए हैं, जो अपना खुद ही देखना चाहें वो सोलर फिल्टर ले जाएं, सोलर फिल्टर से ये गोगल्स जो है गोगल्स से देख सकते हैं।
और सर दिल्ली में ये आंशिक होगा?
दिल्ली में आंशिक होगा, पचास परसेंट से लगभग थोड़ा सा कम होगा।
ठीक है बाबा।
तो वैज्ञानिक ओपी गुप्ता को सुन रहे थे और वो बता रहे थे कि आ, कैसा असर रहने वाला है, कब तक रहने वाला है, और वो एक सलाह, एक चेतावनी वो भी ये दे रहे थे, देते दिखाई दिए कि नंगी आंखों से इसे ना दे, ना देखना, उसके लिए आपको सोलर फिल्टर का इस्तेमाल करना है, चश्मे का इस्तेमाल करना है, आ, जिस बात को हम भी लगातार कह रहे हैं। तो भारत के कई हिस्सों में सूर्य ग्रहण की तस्वीर जहां लोग देख रहे होंगे उनके लिए सावधानी बरतनी भी ज़रूरी है, क्योंकि इससे निकलने वाली कुछ खास किस्म की किरणें आपकी आंखों को नुकसान पहुंचा सकती हैं, वैज्ञानिक भी मानते हैं। और नासा ने भी बात पहले कही, सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है। मंदिरों के कपाट बंद हैं, जैसे ही सूतक काल खत्म होगा मंदिरों के कपाट खोल दिए जाएंगे, पूजा अर्चना एक बार फिर से शुरू होगी। दुनिया भर की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, अलग अलग देशों में जहां सूर्य ग्रहण आज दिखाई दे रहा है वहां की तस्वीर है कैसी, वो आप देख सकते हैं R9 टीवी पर अलग अलग तस्वीरों के जरिए।
आपको देश और दुनिया के सूर्य ग्रहण की तस्वीर दिखाने की कोशिश। साल का आखिरी सूर्य ग्रहण भारत के कई हिस्सों में ये सूर्य ग्रहण देखा जा रहा है। दक्षिणी हिस्से में पूर्णकालिक सूर्य ग्रहण है तो दूसरे हिस्सों की बात करें तो आंशिक रूप से सूर्य ग्रहण यहां देखा जा रहा है। सत्तावन साल बाद भारत में सबसे लंबा सूर्य ग्रहण। इससे पहले इसी साल 6 जनवरी और 2 जुलाई को आंशिक सूर्य ग्रहण दिखाई दिया था। सूर्य ग्रहण को देश के दक्षिणी भाग में देखा जा रहा है सबसे ज्यादा, क्योंकि यहाँ नज़ारा बिल्कुल अद्भुत है, अलग है। तिरुवनंतपुरम, अहमदाबाद, भुवनेश्वर में सूर्य ग्रहण का नज़ारा तस्वीरों के जरिए हम लगातार आपको दिखा रहे हैं। इसके अलावा उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की तस्वीर हमने आपको दिखाई, अबू धाबी की तस्वीर हमने आपको दिखाई, रिंग ऑफ फायर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अलग-अलग तस्वीरों के जरिए। सदी का सबसे लंबा सूर्य ग्रहण, सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण, उसकी तस्वीर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। अगला सूर्य ग्रहण भारत में 21 जून 2020 को दिखाई देगा। 2019 का आखिरी सूर्य ग्रहण आप देख पा रहे हैं टेलीविजन स्क्रीन पर। तिरुवनंतपुरम, अहमदाबाद, भुवनेश्वर तस्वीर हमने आपको दिखाई। सूर्य ग्रहण जितना सुंदर दिखाई दे रहा है उतना ही नुकसानदायक भी है, क्योंकि आंखों के लिए खासकर इसे नुकसानदायक बताया गया, वैज्ञानिक भी मानते हैं।